मातरम दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नए सवाल के साथ। आज हम बात करेंगे exercise exercise one point exercise two point one के बारे में। एक्सरसाइज टू पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर आठ, जो कि निम्नलिखित को सरल कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर आठ में एक्सरसाइज दो पॉइंट एक का क्वेश्चन नंबर आठ में हमें कितने क्वेश्चन दिए गए हैं? तीन क्वेश्चन। चलिए एक एक करके सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा चार रूट तीन। पहला क्वेश्चन क्या है? चार चार रूट तीन माइनस तीन रूट बारह प्लस दो रूट पचहत्तर, दो रूट पचहत्तर। अब देखिए यहाँ पर क्या है, पहले ये तो रूट वाले को एक फॉर्म में करना पड़ेगा, एक या तो रूट वाले को एक जैसा करना पड़ेगा, या तो तीन हो या तो बारह हो या तो पचहत्तर। यहाँ सबसे छोटी संख्या रूट में क्या है? तीन। तो इसमें से इसका गुणनखंड निकाल के इसको इस रूप में हमें लाना है रूट तीन में, क्योंकि बाहर वाले जो परिमेय संख्या है चार, तीन और दो, इसमें तो हम कुछ कर सकते नहीं है। तो चलिए हम रूट वाले को एक एक करके तोड़ के देखते हैं, क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं क्या। पहले हम क्या करेंगे, इस बारह वाले को तोड़ेंगे, इसको रूट बारह को। देखिए बारह को तोड़ेंगे पहले दो बार में, दो से तो छः आएगा, फिर दो से तोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा। देखिए दो एक जोड़े में है तो क्या करेंगे, एक दो रूट के बाहर ला देंगे, तीन पहले से था गुना दो, रूट में क्या रह जाएगा, ये वाला तीन, यहाँ हो गया, ये प्लस में है दो, ये दो दे दिया। अब क्या करेंगे, इस रूट पचहत्तर को तोड़ के देखते हैं। रूट पचहत्तर इसको तोड़ेंगे तीन से, टूटेगा क्या, तीन दूनी छः, तीन एक तीन दूनी छः, फिर क्या बचता है, तीन पचे पंद्रह, शेष एक बचेगा, नीचे आएगा पाँच तो पंद्रह हो जाएगा, फिर ये पाँच है पच्चीस। देखिए पाँच जोड़े में तो क्या करेंगे, एक पाँच रूट के बाहर ला देंगे, गुना पाँच, रूट के अंदर क्या रह जाएगा, ये वाला तीन, रूट के अंदर तीन रह जाएगा। अब देखिए आगे क्या था, माइनस चार, चार रूट तीन माइनस क्या हो जाएगा, इन दोनों को गुना करेंगे तो तीन दूनी छः, चार रूट तीन माइनस तीन दूनी छः रूट तीन प्लस पाँच दूनी दस रूट तीन। अब देखिए यहाँ पर ये प्लस में है और ये प्लस में, तो क्या हो जाएगा, दस चार चौदह, चौदह में छः को क्या करना है, घटाना है। चौदह एक, चौदह रूट तीन में छः रूट तीन जाएगा तो क्या बचेगा अपने पास, आठ रूट तीन, अपने पास बचेगा आठ रूट तीन। यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर।
यह क्वेश्चन नंबर एक हुआ। अब चलिए क्वेश्चन नंबर दो को हल करते हैं, क्योंकि ने क्योंकि हमने एक हल कर लिया है। क्वेश्चन नंबर दो में हमसे पूछा गया है रूट आठ प्लस रूट बत्तीस माइनस रूट दो, ये हमें दिया गया है। इसको क्या करना है, सरल करना है। तो पहले हम क्या करेंगे, रूट आठ को तोड़ के देखेंगे, रूट आठ का गुणनखंड निकालेंगे। आठ का गुणनखंड दो से चार आएगा, फिर दो से करेंगे तो दो आएगा। एक दो जोड़ा में लग रहा है और एक बच रहा है, तो क्या करेंगे, एक जोड़े को बाहर निकालेंगे। एक जोड़े में से एक को क्या करेंगे, बाहर लिख देंगे। रूट के अंदर क्या बच जाएगा, दो बच जाएगा। उसी तरह से हम क्या करेंगे, बत्तीस को भी तोड़ेंगे। रूट तीन पर दो बत्तीस को क्या करेंगे, तोड़ेंगे। दो से सोलह, फिर दो से आठ, फिर दो से चार, फिर दो से दो। देखिए एक जोड़ा दो जोड़ा, एक बच रहा है, तो क्या हो जाएगा, दो दूनी चार, चार रूट दो माइनस ये वाला रूट दो ऐसे ही रह जाएगा, क्योंकि इसके आगे कुछ नहीं है। इसको हम तोड़ेंगे तो एक ही से टूटेगा, एक के अलावा किसी और से नहीं टूट सकते। तो अब देखिए क्या करेंगे, इसका सरलीकरण निकालेंगे। यहाँ क्या है, ये धनात्मक है, ये धनात्मक है, चार दो छः, छः रूट है दो है, छः रूट दो हो गया। अब क्या करेंगे, छः रूट दो में से एक रूट दो घटा देंगे, तो अपने पास क्या बचेगा, पाँच रूट दो। ये हमारा आंसर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, क्योंकि हमने क्वेश्चन नंबर दो कर लिया है। क्वेश्चन नंबर तीन में हमें क्या दिया गया है, रूट एक सौ बिरानवे। पहले क्या करेंगे, एक सौ बिरानवे को हम तोड़ के देखते हैं। एक सौ बिरानवे दो से टूटेगा, दो एकम दो, दो अठी सोलह, दो नौ अठारह, दो नौ अठारह, क्या बच रहा है, शेष एक बच रहा है, तो क्या हो जाएगा, छः दूनी बारह। फिर दो से तोड़ेंगे तो कितना आएगा, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, फिर दो से तोड़ेंगे तो चौबीस, फिर दो से तोड़ेंगे तो बारह, फिर दो से तोड़ेंगे तो छः, फिर दो से तोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन। अब देखिए एक जोड़ी दो का लगा, दो जोड़ी दो का लगा, तीन जोड़ी दो का लगा, तीन क्या रहेगा, अकेले रह गया, तो क्या लिखेंगे, दो दूनी चार, चार तिया बारह, दो दूनी चार, चार दूनी आठ।
चार दूनी आठ, आठ रूट तीन, क्योंकि ये तीन अंदर ही रह गया। अब क्या करेंगे, देखिए माइनस एक बटे दो है, एक बटे दो हम यहाँ लिख देंगे। अब इसको रूट अड़तालीस को तोड़ने के बाद क्या होता है उसको देखते हैं पहले। रूट अड़तालीस को हम क्या करेंगे, गुणनखंड निकालेंगे। दो से चौबीस, दो से बारह, बारह, फिर दो से छः, फिर दो से तीन। अब यहाँ देखिए कितने बार किसका जोड़ा लग रहा है, एक बार दो का जोड़ा लग गया, दो बार जो का दो का जोड़ा लग गया, तो दो दूनी चार, गुना क्या करेंगे चार, और रूट के अंदर क्या रह जाएगा तीन, रूट तीन माइनस। अब देखिए रूट पचहत्तर को भी तोड़ के हम देखते हैं, पचहत्तर को तोड़ेंगे तो क्या आएगा, दो बार में दो से नहीं टूटेगा तो तीन से देखते हैं, तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, फिर पचे पच्चीस, यहाँ पाँच का जोड़ा लग रहा है, तीन बच रहा है, तो क्या लिखेंगे, पाँच रूट के बाहर लिखेंगे, तीन रूट के अंदर लिखेंगे। अब देखिए यहाँ आगे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ क्या है, ये भिन्न में है तो पहले इसका सॉल्यूशन निकालते हैं। दो दूनी चार, तो हमें क्या बचा बीच में, आठ रूट तीन माइनस दो रूट तीन माइनस पाँच, पाँच रूट तीन, पाँच रूट तीन, ये हमें बीच में मिला। अब देखिए ये पाँच रूट माइनस में पाँच, पाँच रूट तीन माइनस में और दो रूट तीन माइनस में, तो पाँच दो क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। और सात क्या है, आठ क्या है, आठ रूट तीन धनात्मक में है, तो आठ रूट तीन में सात रूट तीन को घटाएंगे तो क्या बचेगा अपने पास, रूट तीन बचेगा, अपने पास रूट तीन बचेगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। चलिए मिलते हैं एक नए क्लास में क्वेश्चन नंबर नौ के साथ।